दूसरा सलातीन पंधर्मा बाब शाह इस्राइल यूर्बाम के सताइस में बरस से शाह यहूदा इमसिया का बेटा अजरिया सल्तनत करने लगा। जब वो सल्तनत करने लगा तो सोला बरस का था और उसने यरुशलम में बावन बरस सल्तनत की। उसकी मा का नाम युकलिया था जो यरुशलम की थी और उसने जैसा उसके बाप इमसिया ने किया था ठीक उसी तरहा वो काम किया जो खुदावन की नजर में भला था तो भी मकाम धाय ना गए और लोग अब तक उन्चे मुकामों पर कुर्बानी करते और बखूर जलाते थे और बादशा पर खुदावन की ऐसी मार पड़ी के वो अपने मरने के दिन तक कोड़ी रहा और अलग एक घर में रहता था और बादशा का बेटा युताम महल का मालिक था और मुल्क के लोगों की अदालत किया करता था और अज्रिया के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया सो क्या वो यहूदा के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलम बन नहीं और अज्रिया अपने बाप दादा के साथ सो गया और उन्होंने उसे दाओद के शहर में उसके बाप दादा के साथ दफन किया और उसका बेटा युताम उसकी जगहा बादशा हुआ और शाह यहूदा अज्रिया के अर्टीसमे साल युर्बाम के बेटे जेक्रिया ने इसराइल पर सामरिया में छे महीने बादशाही की और उसने खुदावन की नजर में बदी की जिस तरहा उसके बाप दादाने की थी और नबात के बेटे युर्बाम के गुनाहों से जिस से उसने इसराइल से गुना कराया बाद ना आया और यबेश के बेटे सलूम ने उसके खिलाफ साज़श की और लोगों के सामने उसे मारा और कतल किया और उसकी जगह बादशाह हो गया और जिक्रिया के बाकी काम इसराइल के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलम बन है और खुदावन का वो वादा जो उसने याहू से किया यही था के चौथी पुष्ट तक तेरे फरजन्द इसराइल के तख्त पर बैठेंगे सो वैसा ही हुआ और शाह यहूदा उजाया के उन्तालिस में बरस यबेस का बेटा सलूम बादशाही करने लगा और उसने सामरिया में महीना भर सल्तनत की और जादी का बेटा मिनाहिम तिर्जा से चला और सामरिया में आया और यबेस के बेटे सलूम को सामरिया में मारा और कतल किया और उसकी जगह बादशाह हो गया और सलूम के बाकी काम और जो साज़श उसने की सो देखो वो इसराइल के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलमबन हैं फिर मनाहिम ने तिर्जा से जाकर सिफा को और उन सबों को जो वहां थे और उसकी हदूद को मारा और मारने का सबब ये था कि उन्होंने उसके लिए फाटक नहीं खोले थे और उसने वहां की सब हामला औरतों को चीर डाला और शाह यहूदा अज्रिया के उन्तालिसमें बरस से जादी का बेटा मनाहिम इस्राइल पर सल्तनत करने लगा और उसने सामरिया में दस बरस सल्तनत की और उसने खुदावन की नजर में बदी की और नबाद के बेटे यूर्बाम के गुनाहों से जिन से उसने इस्राइल से गुना कराया अपनी सारी उमर बाज ना आया और शाह असूर पूल उसके मुल्क पर चड़ाया सो मनाहिम ने हजार कंतार चांदी पूल को नजर की ताके वो उसकी दस्तगीरी करे और सल्तनत को उसके हाथ में मुस्तहकम कर दे और मनाहिम ने ये नकदी शाह असूर को देने के लिए इस्राइल से यनि सब बड़े बड़े दौलत मंदों से पचास पचास मिसकाल फीकस के हिसाब से जबरन ली सो असूर का बादशा लोट गया और उस मुल्क में न ठहरा और मनाहिम के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया सो क्या वो इसराइल के बादशाहों की तबारीख की किताब में कलमवन नही और मिनाहम अपने बाब दादा के साथ सो गया और उसका बेटा फखीहा उसकी जगहा बाद्शा हुआ और शाह यहूदा अज्रिया के पचासमे साल मिनाहम का बेटा फखीहा सामरिया में इसराइल पर सल्तनत करने लगा और उसने दो बरस सल्तनत की और उसने खुदावन की नजर में बदी की वो नबाद के बेटे यूर्बाम के गुनाहों से जिन से उसने इसराइल से गुना कराया बाद ना आया और फिखा बिन रिमलिया ने जो उसका एक सरदार था उसके खिलाफ साज़श की और उसको सामरिया में बादशा के महल के मोहिकम हिस्सा में अरजोब और एरिया के साथ मारा और जलादियों में से पच्चास मर्द उसके हमरा थे तो वो उसे कतल करके उसकी जगह बादशा हो गया और फिखिया के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया इसराइल के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलम बन है और शाह यहूदा अजरिया के बावन में बरस से फिख बिन रिमलिया सामरिया में इसराइल पर सल्तनत करने लगा और उसने बीस बरस सल्तनत की और उसने खुदावन की नजर में बदी की और नबात के बेटे यूर्बाम के गुनाहों से जिन से उसने इसराईल से गुना कराया बाज ना आया और शाह इसराईल फिखा के अयाम में शाह असूर तिगलत पिलासर ने आकर अयोन और एबल बैत मक्का और युनोहा और कादिस और हसूर और जलाद और गलील और निफ्ताली के सारे मुल्क को ले लिया और लोगों को असीर करके असूर में ले गए और होसिया बिन एला ने फिखा बिन रमलिया के खिलाफ साज़श की और उसे मारा और कतल किया और उसकी जगह उजेया के बेटे युताम के बीसने बरस बादशा हो गया और फिखा के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया इस्राइल के बादशाहों की तवारिख की किताब में कलम बन हैं और शाह इस्राइल रमलिया के बेटे फिखा के दूसरे साल से शाह यहूदा ओसिया का बेटा युताम सल्तनत करने लगा और जब वो सल्तनत करने लगा तो पच्चीस बरस का था उसने सोला बरस यरुशलम में सल्तनत की और उसकी मा का नाम युर्वेसा था जो सदूक की बेटी थी और उसने वो काम किया जो खुदावंद की नजर में भला है उसने सब कुछ ठीक वैसे ही किया जैसे उसके बाप उज़ाया ने किया था तो भी उँचे मकाम धाय ना गए लोग हनूज उँचे मकामों पर कुर्बानी करते और बखोर जलाते थे खुदावंद के घर का बालाई दर्वाजा इसी ने बनाया और युताम के बाकी काम और सब कुछ जो उसने किया सो क्या वो यहूदा के बादशाहों की तवारीख की किताब में कलम बन नहीं उन्ही दिनों में खुदावन सिताए एरम राजेन को और फिखे बिन रिमलिया को यहूदा पर चड़हाई करने के लिए भेजने लगा और युताम अपने बाप दादा के साथ सो गया और अपने बाप दाओद के शहर में अपने बाप दादा के साथ दफन हुआ और उसका बेटा आखिज उसकी जगहा बात्शा हुआ